पर बात करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले बड़ी खबर की आपको पताने के देश के प्रधान मंती नरीद मुदी ने यूएस प्रेसिडेंट बाइडन से फोन पर बात चीत की है दोनों नेताओं में विपक्षी सहयोग बढ़ाने पर ये पात चीत की गई है तो प्रधान मंती नरेंदर मोदी ने अमेरिका के राश्पती जो बाइडन से फोन पर बात चीत की है और अपनी जो सेवा है उसको और आगे बढ़ाईगे प्येम बोदी ने जो बाइडन से फोन पर बात चीत की है एर एडिया का करार होने जा रहा है बोईंग के साथ जिसमें एर एडिया कुछ नए विमान खरी देगी और अपनी जो सेवा है जो उसको विस्तार देगी एलाइन से वकुत स्टार देगी इसलिए नया करार होने जा रहा है बोईंग और एर इंडिया के बीच में प्रधान मुझी नदेल रिमोगी में प्रीच जो बाइडन से पाचीट की है जो देशन के रिच्टे कापी मज़ूर है और ये करार अगर होता है तो तो रोजगार भ चले एक और बड़ी खबर आपको बताते हैं मेघाले में आज बीजेपी जारी करेगी अपना घोशना पत्र जारी करने जा रहे हैं और आपको बता दें सुभा करीद 11 बजे ताज विवानता शिलाउंग में ये घोशना पत्र जारी किया जाएगा तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं बीजेपी में घाले में अपना घोशना पत्र जारी करने जा रहे हैं जेपी नड़ा आज सुभा 11 बजे खबर है कि बीजेपी का घोशना पत्र जारी करेंगी स्वास्ते सेवा चेतर की सरहानक की थी औरोंने कहा कि पहले देशों के ठीके तैयार करने में काफी समय लग जाता था लेकिन अब भारत ने कोविड-19 के लिए वैक्सिन तैयार कर लिया है प्रधानमंति नरीद मूदी के नेत्रित में भारत ने सौ देशों को कोरोना बायरस के ठीके भेजी जबके 48 देशों को तो इसे मुष्ट में दिया गया और इदर आज गुच्रात के द्वारे पर रहेंगे लोगसभा अद्यक्ष ओम बिल्ला एहम खबर बड़ी खबर गुच्रात द्वारे पर जा रहे है आपको बताते के प्रभोधन कारिक्रम का ओम बिल्ला उद्गाटन करेंगे आज इस दोरान तो एहम खबर बड़ी खब जिया लोगसभाद्यक्षों बिल्ला आज गुच्रा दौरे पर रहेंगे गांधी लगर में विधान सभा के सदस्यों के लिए आयोजित प्रभुधन कारिक्रम का लोगसभा स्पीकर उधातन भी करेंगे इस प्रभुधन कारिक्रम में मुख्य रूप से सर्वोच प्रतनिदी संस्ता के रूप में संसद की संविधानी भूमिका और स्थितिकी चानकारी देने के साथ ही सदस्यों को विधाईका की कारपरणाली, संसद्य परंपराओं, बैठकों और शिष्टा चार के बारे में भी साथ ही इस प्रभुधन कारिक्रम में विधान सबा के सदस्यों को प्रभावी विधायक कैसे बने, समीती प्रणाली और संसद्य प्रश्ट, बजट यप परक्रिया, विधाई प्रक्रिया, जीट वंटी में भारत की अध्यक्षता जैसे बिश्यों के बारे में इस कारिक्रम में आपको बता दे कि मुखे मंतरी भुपेंद पटेल, गुजराद विधान सबा के अद्दक, शुशनकर चौतरी और इनके साथ ही तमाम गड़माने लोग जो हैं वो मजूद रहेंगे तो गुजराद दोरे पर रहेंगे, लोग सबा के स्पीकर, ओम बिड़ला, वहाँ पर वो विधान सबा के जो विधायक हैं, विधान सबा को भी संबोजित करेंगे, प्रबोधन कारिक्रम में हिस्सा लेंगे और तमाम चीज़ों के बारे में जान खारी देंगे चलिए अगली बड़ी ख़बर दिल्ली से, दिल्ली हाई कोट ने बुल्डोजर कारवाई पर एक्शन लिया है, महरोली में बुल्डोजर कारवाई पर रोक लगा दी गई है, दो दिन के लिए बुल्डोजर कारवाई पर ये रोक लगाई गई है, दिल्ली हाई कोट ने ड पुकानों को गिराए जाने पर रोक लगाने की मांग करने वाली एक याची कपर 14 फरवरी को दिल्ली सरकार और दिल्ली विकास प्राधी करण से जवाब मालगा। पर अगले आदेश तक रोक लगा दी है। और दिली हाई कोट ने दिल्ली सरकार, डेडी और एसाइ को इस दुरान नोटिस भी जा रही क्या है। दिली हाई कोट ने बुल्डोसर काड़ वेपर फिलाल एक्शन लेते हुए दो दिन के लिए रोक है और दो दिन तक वहार के लोगों को ने रहत की सांस ली है चले बढ़ते आगे करनाटक में पीम मोदी ने सिनेमा खेल से जुड़े तमाम दिगजों से मुलाकात की इन दिगजों से पीम की मुलाकात काफी एहम मानी जा रही है क्योंकि करनाटक में चुनाओं होने वाले हैं ऐसे में केजी एफ स्टार, यश, क्रिकेटर अनिल कुमले समेट कई बड़ी हस्तियों से मुलाकात क्यों है खास आई आपको समझाते हैं इस रिपोर्ट के जारी इस मुलाकात सियासी गलियारों में हलचल हुई तेज इस मुलाकात के पीछे का क्या है राज मुलाकात महज एक अपचारिकता या चुनावी रण जीतने की है तैयारी पीएम मोदी ने करनाटक में कई मशुहूर हस्तियों से मुलाकात की इस मुलाकात के बाद सियासी गलियारे में हलचल तेज हो गई है दरसल पियम मोदी ने साउथ सिनमा के तमाम हस्तियों के साथ साथ स्टार्ट अप जगत के उद्यमियों और खिलाडियों से मुलाकात की KGF स्टार यश, रिशब शेटी समेट, पूर्व क्रिकेटर अनिल कुम्बले, जवागल श्रिनात शामिल थे यश उन कुछ दक्षिन सितारों में से एक हैं जिनकी दुनिया भर में उपस्थिती है रौकी भाई के रूप में जिन्होंने लोगों के दिलों में अपनी खास जगह बनाई है और केजी अफ टू के सफलता के बाद तो यश सिर्फ दक्षिन सिनमा में ही नहीं बलकी हिंदी पट्टी के दर्शक भी उनके दिवाने हैं मही पूर्व भारतिये क्रिकेटर अनिल कुम्बले के नाम को भला कौन नहीं जानता भारत के बहतरीन स्पिनर रहे अनिल कुम्बले जम्बो के नाम से क्रिकेट प्रशनसकों के बीच मशुहूर है ऐसे में राजभवन में भले ही पियम मोदी ने इन हस्तियों से अपचारिक मुलाकाद की हो लेकिन सियासी पंडित इसके कई माईने निकालने में जुट गए है दरसल करनाटक में चुनाव होने हैं मौजूदा समय में यहां बीजेपी की सरकार है और बसवराज बुम्मई प्रतेश की मुख्यमंत्री है करनाटक विधान सभाका का रिकाल माई 2023 में खत्म होने जा रहा है और उससे पहले चुनाव कराय जाने के संभाबना है और चुनावी शंकनाद से पहले राचनितिक दल सियासी अखाड़े में उतर चुके हैं कुछ समय पहले राहुल गांधी ने दक्षिन से ही भारत जोड़ो यात्रा के शुरुआत कर जनता को साधने की कोशिश की थी हाला कि 2019 के बाद लोग सभाचुनाव के बाद ऑपरेशन लोटस में यहां से कॉंग्रेस की सरकार छिन चुकी है और कॉंग्रेस जनतार जुटाने के लिए कड़ी मेहनत करती नजर आ रही है ये अलग बात है कि कॉंग्रेस का जनतार जमीन पर मजबूत होगा या नहीं ये आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन तैयारियों में कॉंग्रेस कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती बीजेपी के लिए दक्षिन को साधना एक एहम रणनीती बन चुकी है ऐसे में अगर पिछले चुनावी समय का रण को देखें तो 2013 में यद्यूरब्बा बीजेपी से अलग हो गए थे जसके बाद पार्टी चुनाव में बहुत बुरी तरह से हारी थी बीजेपी का वोट प्रतिशत सीधा गिर कर 20 फीसदी हो गया था 2014 के लोगसभा चुनाव में बीजेपी का वोट प्रतिशत 43 फीसदी हो गया था 2018 के विधान सभा चुनाव में बीजेपी का वोट प्रतिशत 7 फीसदी गिर गया पार्टी ने 224 विधान सभा सीटों में से 104 सीटों पर जीत दर्ज की 2019 लोग सभा चुनाव में बीजेपी को रज्य में कुल 51 फीसदी वोट मिले थे जिन सीटों पर पाची चुनाव लड़ी थी वहां का वोट प्रतिशक 53 फीसदी रहा था रज्य में पार्टी ने 28 लोग सभा सीटों में से 25 पर जीत दर्ज की थी भले ही करनाटक में बीजेपी सब्ता में है लेकिन बीजेपी सरकार विपक्ष को कोई मौका नहीं देना चाहती यही वज़ा है कि हाइदरबाद में बीजेपी ने संकल्प सभा का हायूजंकर इस बात का संकेत दिया था कि अब बीजेपी दक्षन के सियासत में कमल खिलाने की योजना बना रही है ऐसे में भले ही करनाटक में दिगजों से मुलाकात को एक महज औप चारिकता मानी जाए लेकिन इसके पीछे के संकेत कुछ खास हैं और ऐसे में अगर इसे चुनावी रणनीती से जोड़ कर देखा जाए तो खलक नहीं होगा बीरो रिपॉर्ट न्यूस इंडिया पूर्ध गालियों ने मंदिर को नस्ट कर दिया था । जिसके बाद उसमदिर को छतरफटेश शेवाजि ने 350 साल पहले माहराश्च से गोवा आकर दोबारा इस्थापित किया पर्तुगालियों ने इस मंदिर को नस्ट कर दिया था लेकिन अब एक बार फिर से इस मंदिर में लोग कोजा अर्चना कर सकेंगे इस मंदिर में जा सकेंगे यहां पर क्योंकि आपको बता दे कि नमिली करण इसका हो क्या है और सेम प्रमोस सावंत के हाथो इसका लोकार पर भी हो क्या है औरब बात करेंगे, Ayo India शो 2023 के तीसरे दिन की आपको बताति के Ayo India में मेडिन इंडिया का जल्वा जो है वो लगतार बरकरार है आसमान में भारत की ताकत लगतार हम देख रहे है वहीं बैंगलोरों में आज Ayo India शो का तीसरे दिन है और वहीं दूसरे दिन आस्मान में एक से एक ताकतवर हवाई युद्धा उडान बढ़ते वे दिखाए दिये इस एर शो में 98 देश शामिल हुए हिंदुस्तान के वायु वीरों ने हवाई सुरक्षा में आत्म निरफर भारत की मिसाल पेश की थी पंदरा फरबरी को बैंगलूरू का आस्मान ऐसी ही हवाई शक्ति का गवा बना पांच दिन तक चलने वाले एरो इंडिया में मिक इन इंडिया का जलवा दिख रहा है 700 से ज्यादा भारते कंपनी अपने रक्षा हथियार और उकरन यहां प्रदर्शित कर रही है अधिकारियों का कहना है कि एरो इंडिया का मकसद डिफेंस एक्सपोर्ट को बढ़ाना है जी हाँ करनाटक के पूर मुक्या मंतरी कॉलार से चुनाव लढ़ेंगे गोशना के बाद समर्थकों का प्रदरशन वहां पे देखने को बिला है सिद्धर अविया के आबास के बाहर प्रदर्शन हुआ करनाटक के विपक्षी रहता और पूर वो मुक्या मंतरी है प्रदर्शन क्या गया बताएगे चारहाई कि कॉलार से विधानसभा चनाव लड़ने की घुज़ड़ा के बाद सिधारवाया के समर्थकों ने उनके आवास के सामने विरोध प्रदर्शन क्या अधर तिरूवरंद पुरम में कॉंगरेस का हल न बोल देखा गया केरल सरकार के खलाब कॉंगरेस ने प्रदर्शन किया कॉंगरेस ने इधन पर उपकर लगाने के लिए राज्य सरकार के खिलाफ विरूध प्रदर्शन किया तो लगातार कॉंग्रेस वहाँ पर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है कॉंग्रेस के कारे करता सडकों पर उतर आए है और लगातार ये प्रदर्शन किया जा रहा है जो इधन पर उपकर लगाया गया है पुलिस ने दो लोगों को गिरफतार किया है पुलिस आरोपी ने एक तरफा प्यार में इस घटना को अंजराम दिया है फिलाल पुलिस आरोपी को गिरफतार कर जाँच परताल में जुटी हुई है इधर बीज़पी नेता ने केसी आर पर निशाना साधा पीम मोदी की जमकर तारीफ की तेलंगाने के हिदरबाद में पूरबुसांसत और बीज़पी नेता बुरा नरसया गौड ने मुक्षे मंत genre KCR पर जम करो शाना साधा उन्होंने विधान सभा में प्रधान मंति नरीद मोधी पर की गई टिप पड़ियों के लिए क केसी आर की अलोचुना की साथ ही कहा कि तेलंगारा विधान सभा में केसी आर द्वारा की गई ठीप पढ़िया जूट और अशुद्धियों से भरी वी हैं इसके अलावा प्रधानमंत्री की तारीफ करते वे उन्होंने कहा कि पी ए मोधी कर्म योगी हैं कैश योगी नहीं चले को और बड़ी खबर आपको बताते हैं तटरक्षक बल की पासिंग आउट परेड हुई कोची में पासिंग आउट परेड समहारो और इस समहारो में केरल में केरल के कोची में 75 वे तटरक्षक बल की पासिंग आउट परेड का आयोजित किया गया तटरक्षक सहाय कमांड और डीबी के 75 वे कोर्स के 19 अधिकारी, उनिस अधिकारी, CG Law and Operations कोर्स के सफल समापर पर भारतिय तर्टरक्षक प्रशिट लके अंदर कोच्ची के पोर्टल से पास आउट हुए और एक सब्था के इस ट्रैनिंग के दुरान बता दें आपको के अधिकारियों ने तर्टरक्षक विश्च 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 जैसे की समंदरी कारून, खोज और बचाव बोर्डिंग और साथी साथ नियंतरल और इसके अलावा समंदरी प्रदूशल की रोक थाम कैसे की जाए और नियंतर इस पर कैसे की जाया और करतवयों के सीची चार्टर से समंदित अन्य विश्च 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 NDP के निताओं ने भी की है कड़ी आलोशना अनाका पल्ली में पुलिस उपाध्यक्ष आजकल चर्चाओं में बने हुए हैं और चर्चाओं में बने रहने की वज़े से गांजा तसकरी मामले में जब्त की गई कार का निजी प्रियोग ये बात सामने आ रही है दरसल खबरों की बाने तो पुलिस उपाध्यक्ष बी सुरील ने कतिल तोर पर उसकार का प्रियोग किया जो गांजा तसकरों के पास से जब्त की गई थी जिसके बाद पुलिस उपाध्यक्ष को काफी आलोशनाओं का सामना करना पड़ा था चले एक और खबर आपको बताते हैं रामे शुरम से हैं महाशिवरात्री उत्सव कारिकरम का आयोजन और इसमें सातीजाद रामनाथ स्वामी मंदिर में किया गया आयोजन दर्शन के लिए शुरध्धालों की भीड उबड़ी प्रयाप सुरक्षा बलना होने से यातायाद बादित हो गया रामे शुरम के रामनाथ स्वामी मंदिर में महाशिवरात्री महुस्टप का भग्या आयोजन शुरू किया गया या आयोजन 12 दिन तक चलेगा और इस आयोजन के तीसरे दिर रामनाथ स्वामी ने चाली के बाहन में मंदिर से प्रास्थान किया जहां रास्ते में जगा जगा पर शुर्धालों ने रामनाथ स्वामी कर स्वाद़ किया इस दोरान परियात स्रक्षबल मौजूद नहीं होने के कारण लोगों को आवा गबन में काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा साथी शुर्धालों को भी काफी समस्या जेन ने पड़े तो महा शिवरातरी का जो उत्सव है उसका यहां पर शुबारम कर दिया गया लेकिन शुर्धालों को ट्रैफिक जाम की वज़े से दिक्कतों का सामना करना पड़ा फिलाल यहां पर एक छोड़ से ब्रिक के लिए हमें रुकणा होगा आप मुझे और रविश को दीजे इजासत लेकिन वनेरी न्यूस इंटे के साथ